हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है अपने ही चैनल GK Madhika पर। दोस्तों आज के इस वीडियो में बिहार एसएससी सीजीएल के लिए प्लेटफॉर्म बुक वॉल्यूम फोर से टेस्ट सीरीज वन देखेंगे। तो दोस्तों अगर आपके बिहार एसएससी सीजीएल का एग्जाम है तो आपके लिए ये वीडियो काफ़ी हेल्पफुल रहेगा, इसलिए दोस्तों वीडियो के लास्ट तक जरूर देखिएगा और अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि दोस्तों इस चैनल पर रेगुलर पचहत्तर क्वेश्चन जीके जीएस का टेस्ट सीरीज शुरू कर दिया गया है। अगर आप लोग डेली टेस्ट सीरीज देने के लिए चाहते हैं तो इस चैनल से जरूर जुड़ जाइए और डेली टेस्ट सीरीज दीजिए, जिससे दोस्तों आप लोगों को काफ़ी फायदा होगा। ठीक है, तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों पहला प्रश्न पूछा गया है कि सत्रह सौ छप्पन में सिराजुद्दौला किसके बाद बंगाल के नवाब बने? तो सत्रह सौ छप्पन में सिराजुद्दौला जो है अलीवर्दी खां के बाद बंगाल के नवाब बने। ठीक है, तो इसका राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा गया है कि निम्नलिखित पशुओं में से किस एक का हड़प्पा संस्कृति में पाई मुहरे और टेराकोटा कलाकृतियों में निरूपण नहीं हुआ था? तो दोस्तों हड़प्पा संस्कृति में पाई मुहरों और टेराकोटा कलाकृतियों में गाय का निरूपण नहीं हुआ था। ठीक है, तो इसका राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा गया है कि चोल काल किसके लिए प्रसिद्ध था? तो दोस्तों चोल काल जो है ग्राम पंचायत के लिए प्रसिद्ध था। ठीक है, तो इसका राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा गया है कि जैन संप्रदाय में प्रथम विभाजन के समय श्वेतांबर संप्रदाय के संस्थापक कौन थे? तो दोस्तों जैन संप्रदाय के प्रथम विभाजन के समय श्वेतांबर संप्रदाय के संस्थापक स्थूलभद्र थे। ठीक है, तो इसका राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। क्वेश्चन पूछा गया कि गौतम बुद्ध द्वारा अपने धर्म में दीक्षित किया जाने वाला अंतिम व्यक्ति निम्नलिखित में से कौन था? तो दोस्तों गौतम बुद्ध द्वारा जो है अपने धर्म में दीक्षित किया जाने वाला अंतिम व्यक्ति जो है सुभद्र था। ठीक है, तो इसका राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा गया है कि चंदावर की लड़ाई मोहम्मद गौरी और किस वंश के कनौज के जयचंद के बीच हुई थी? तो दोस्तों चंदावर की लड़ाई मोहम्मद गौरी और गहड़वाल वंश के कनौज के जयचंद के बीच युद्ध हुई थी। ठीक है, तो इसका राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। ठीक है, अगला प्रश्न पूछा गया है कि भारत में ब्रिटिश शासन के दौरान निम्नलिखित में से किसने रैयतवाड़ी व्यवस्था की शुरुआत की थी? तो दोस्तों भारत में ब्रिटिश शासन के दौरान जो है कैप्टन अलेक्जेंडर रीड ने रैयतवाड़ी व्यवस्था की शुरुआत की थी। ठीक है, तो इसका राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। क्वेश्चन पूछा गया कि अखिल भारतीय मुस्लिम लीग की स्थापना उन्नीस सौ छह में निम्न में से किस स्थान पर हुई थी? तो दोस्तों अखिल भारतीय मुस्लिम लीग की स्थापना उन्नीस सौ छह में किस स्थान पर हुई थी? तो ढाका में हुई थी। ठीक है, तो इसका राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। अब दोस्तों बात कर लेते हैं कि अखिल भारतीय मुस्लिम लीग की संस्थापक कौन था? तो संस्थापक आगा खां और सलीम उल्ला खां था। ठीक है, अगला प्रश्न पूछा गया है कि भारत ने किस वर्ष में तिब्बती आध्यात्मिक गुरु दलाई लामा को आश्रय दिया था? तो भारत ने किस वर्ष में तिब्बती आध्यात्मिक गुरु दलाई लामा को आश्रय दिया था? तो उन्नीस सौ उनसठ में दिया था, ठीक है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा गया है कि पंडित मदन मोहन मालवीय को किसके नारे को लोकप्रिय बनाने का श्रेय जाता है? तो दोस्तों पंडित मदन मोहन मालवीय को जो है सत्यमेव जयते के नारे को लोकप्रिय बनाने का श्रेय जाता है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। क्वेश्चन पूछा गया कि बार काय किसमें अनुपस्थित होती है? तो दोस्तों बार काय जो है टर्नर सिंड्रोम में अनुपस्थित होती है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा गया है कि पेंटाइडोग्लाइकॉन उपस्थित होती है। तो पेंटाइडोग्लाइकोन जो है किसमें उपस्थित होती है? तो बहुत से जीवाणुओं के कोशिका भित्ति में उपस्थित होती है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। क्वेश्चन पूछा गया कि निम्नलिखित में से किससे कोकेन प्राप्त किया जाता है? तो निम्नलिखित में से किससे कोकेन प्राप्त किया जाता है? तो एराइथ्रोजाइलम कोका से प्राप्त किया जाता है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा गया है कि जैव प्रौद्योगिकी द्वारा कैंसर के इलाज के लिए उत्पन्न की गई औषधि है। तो जैव प्रौद्योगिकी द्वारा कैंसर के इलाज के लिए उत्पन्न की गई औषधि कौन सी है? तो इंटरफेरॉन है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। क्वेश्चन पूछा गया है कि निम्न में से ठोसों में चालकता का सही क्रम कौन सा है? तो दोस्तों सही क्रम जो है ऑप्शन ए है, ठीक है। अगला प्रश्न देखते हैं। क्वेश्चन पूछा गया कि चौथी से नौवीं शताब्दी के बीच कांचीपुरम किस साम्राज्य की राजधानी थी? तो दोस्तों चौथी से नौवीं शताब्दी के बीच जो है कांचीपुरम पल्लव साम्राज्य की राजधानी थी, ठीक है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा गया है कि अमेरिका में गृह युद्ध कब हुआ था? तो दोस्तों अमेरिका में गृह युद्ध अठारह सौ इकसठ पैंसठ में हुआ था, ठीक है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा गया कि किस संविधान संशोधन के द्वारा रियासतों के पूर्व शासकों की उपाधियों और विशेषाधिकारों को समाप्त कर दिया गया है? तो किस संविधान संशोधन द्वारा किया गया है? तो छब्बीसवें संविधान संशोधन द्वारा, ठीक है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। क्वेश्चन पूछा गया है कि भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद भारतीय संसद में मंत्रिपरिषद की भूमिकाओं और जिम्मेदार जिम्मेदारों का वर्णन करता है? तो दोस्तों भारतीय संविधान के अनुच्छेद चौहत्तर चौहत्तर जो है भारतीय संसद में मंत्रिपरिषद के भूमिकाओं और जिम्मेदारों जिम्मेदारों का वर्णन करता है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा गया कि राष्ट्रीय विकास परिषद क्या करता है? तो दोस्तों राष्ट्रीय विकास परिषद जो है राष्ट्रीय योजनाओं की समीक्षा करता है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, ठीक ठीक है। अब दोस्तों बात करते हैं कि राष्ट्रीय विकास परिषद की स्थापना कब किया गया था? तो दोस्तों राष्ट्रीय विकास परिषद की स्थापना जो है छः अगस्त छः अगस्त उन्नीस सौ बावन को किया गया था, ठीक है। और इसका अध्यक्ष कौन होता है? तो इसका राष्ट्रीय विकास परिषद का अध्यक्ष जो है देश के प्रधानमंत्री होता है, जो वर्तमान में नरेंद्र मोदी है, ठीक है। अगला प्रश्न देखते हैं। क्वेश्चन पूछा गया है कि किस आयोग ने सरकारी सेवाओं के सभी स्तरों में ओबीसी उम्मीदवारों के लिए 27% आरक्षण की सिफारिश की थी? तो दोस्तों किस आयोग ने की थी? तो मंडल आयोग ने की थी, ठीक है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा गया है कि भारतीय संविधान के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य नहीं है? तो भारतीय संविधान के बारे में कौन सा कथन सत्य नहीं है? तो दोस्तों पहला दिया गया है कि यह सभी व्यक्तियों और समुदायों को किसी भी धर्म को धारण करने, अभ्यास करने और प्रचार करने की स्वतंत्रता प्रदान करता है। तो ये दोस्तों सही है, ठीक है। इसके निर्माताओं ने एक धर्मनिरपेक्ष राज्य का मॉडल चुना है, ये भी सही है। यह राज्य के धर्म के मामले में कोई कानून बनाने से रोकता है, ये दोस्तों गलत है, ठीक है। अगला दिया गया कि यह धर्म के आधार पर भेदभाव पर रोक लगता है, ये सही है, ठीक है। तो इसका सही कथन कौन सा नहीं है? ऑप्शन सी जो है सही नहीं है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर सी हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। क्वेश्चन पूछा गया है कि बेनेलक्स के अंतर्गत कौन कौन से राष्ट्र आते हैं? तो दोस्तों बेनेलक्स, बेनेलक्स इंग्लिश में कैसे लिखेंगे? बेनेलक्स, ठीक है। तो दोस्तों बी ई से हो गया बेल्जियम, एन ई से हो गया नीदरलैंड और लक्स से हो गया लग्जमबर्ग, ठीक है। तो बेल्जियम, नीदर, नीदरलैंड, लग्जमबर्ग, ठीक है। तो बेनेलक्स के अंतर्गत आता है बेल्जियम, नीदरलैंड, लग्जमबर्ग, ठीक है। तो इसका राइट आंसर सी हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा गया कि 1990 में निम्नलिखित में से किस विषय पर सिफारिशें देने के लिए दिनेश गोस्वामी समिति का गठन किया गया है? तो 1990 में किस विषय पर सिफारिशें देने के लिए दिनेश गोस्वामी समिति का गठन किया गया है? तो चुनावी सुधार विषय पर, ठीक है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। क्वेश्चन पूछा गया कि भारत के संविधान के किस भाग में देश के भीतर व्यापार और वाणिज्य के स्वतंत्रता का प्रावधान किया गया है? तो कौन से भाग में किया गया है? तो भाग तेरह में किया गया, ठीक है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। अब दोस्तों बात करते हैं भाग दस में किसका प्रावधान किया गया है? तो दोस्तों भाग दस में अनुसूचित जाति और जनजाति क्षेत्र का प्रावधान किया गया है, अनुवर्णन किया गया है, ठीक है। भाग बीस की बात करें दोस्तों तो भाग बीस में संविधान संशोधन का प्रावधान किया गया है और भाग पंद्रह में निर्वाचन आयोग से संबंधित है, ठीक है। तो सभी फैक्ट को ध्यान रखेगा। अगला प्रश्न देखते हैं। दोस्तों क्वेश्चन पूछा गया कि अभिक्रिया ए बी पर विचार कीजिए। अभिकारकों तथा उत्पाद उत्पादों दोनों की सही सांद्रता समय के साथ चरघातांक से बढ़ती है। निम्न में से कौन सा चित्र अभिकार अभिक्रियाओं और उत्पादों की सांद्रता के समय के साथ परिवर्तन की सही व्याख्या करता है, ठीक है। तो दोस्तों अभिक्रिया ए बी में अभिकारकों तथा उत्पादों दोनों की सही सांद्रता का समय के साथ ग्राफिक निरूपण बी में किया गया है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर बी हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं।
क्वेश्चन पूछा गया है कि दिए गए कथनों एवं परिघटनाओं में कौन सा सुमेलित है? तो दोस्तों कौन सा सुमेलित है चुनना है, ठीक है। तो पहला दिया गया है कि परिक्षेपित माध्यम विद्युत क्षेत्र में गति करता है तो क्या कहलाता है? तो परिक्षेपित माध्यम विद्युत क्षेत्र में गति करता है वैद्युत परासरण कहलाता है। तो ये सही है, ठीक है। तो ये मिलान सही है, तो आंसर ए हो जाएगा। अगला देख लेते हैं दोस्तों बी में ऑप्शन में कि विलायक के अणु अर्धपरागम्य झिल्ली से पार होकर विलायक की ओर जाते हैं, क्या कहलाता है? तो प्रतिलोम परासरण कहलाता है, ठीक है। तो इसका चार में दिया गया है। आवेशित कोलाइड कण लगाए गए विद्युत विभव के प्रभाव से विपरीत आवेशित इलेक्ट्रोडों की ओर गति करते हैं तो क्या कहलाता है दोस्तों? तो वैद्युत कण संचलन कहलाता है, ठीक है। विलायक के अणु अर्धपरागम्य झिल्ली के पार करके विलयन की ओर जाते हैं तो प्रसरण कहलाता है, परासरण कहलाता है, ठीक है। अगला प्रश्न देखते हैं, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, ठीक है। अगला प्रश्न देखते हैं, क्वेश्चन पूछा गया है कि विद्युत अपघटनी परिष्करण का उपयोग निम्न में से किन धातुओं के शुद्धिकरण हेतु किया जाता है? तो दोस्तों वैद्युत अपघटनीय परिष्करण का उपयोग जो है कॉपर और जिंक धातुओं को शुद्धिकरण हेतु किया जाता है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा गया है कि निम्न अम्लों में से कौन प्रकाशिक समाव्यता नहीं प्रदर्शित करता है? तो दोस्तों कौन सा अम्ल जो है प्रकाशित समाव्यता नहीं प्रदर्शित करता है? तो मौलिक अम्ल, ठीक है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं, क्वेश्चन पूछा गया है कि भारतीय संविधान में कितने मूल अधिकार और मौलिक कर्तव्य निर्धारित किए गए हैं? तो दोस्तों भारतीय संविधान में जो है छह मूल अधिकार और ग्यारह मौलिक कर्तव्य जो है निर्धारित किए गए हैं, ठीक है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा गया कि आय का आकलन करते समय निम्नलिखित में से किसकी गणना नहीं की जाती है? तो दोस्तों आय की आकलन करते समय गिरहनी की सेवाएं की गणना नहीं की जाती है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं, क्वेश्चन पूछा गया कि उन्नीस सौ इक्यावन में शुरू की गई उन्नीस सौ इक्यावन में शुरू की गई भारत की पहली पंचवर्षीय योजना कृषि उत्पादन को बढ़ावा देने की दृष्टि से कृषि और सिंचाई पर ध्यान केंद्रित करने के लिए निम्नलिखित में से किस आर्थिक मॉडल पर आधारित है? तो दोस्तों पहली पंचवर्षीय योजना जो है किस आर्थिक मॉडल पर आधारित है? तो हेरोड डोमर मॉडल पर आधारित है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा गया है कि भारतीय रिजर्व बैंक द्वारा किस वर्ष स्वच्छ नोट समिति की घोषणा की गई थी? तो भारतीय रिजर्व बैंक द्वारा जो है उन्नीस सौ निन्यानवे में स्वच्छ नोट समिति की घोषणा की गई थी। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, ठीक है।
अब दोस्तों बात कर लेते हैं कि भारतीय रिजर्व बैंक की स्थापना कब की गई थी। तो दोस्तों भारतीय रिजर्व बैंक की स्थापना जो है 1 अप्रैल 1935 को की गई थी और इसका मुख्यालय मुंबई में है, ठीक है। और वर्तमान में भारतीय रिजर्व बैंक का गवर्नर कौन है? तो वर्तमान में भारतीय रिजर्व बैंक का गवर्नर जो है शक्तिकांत दास है, जो 25वें नंबर की गवर्नर है, ठीक है। अगला प्रश्न देखते हैं। क्वेश्चन पूछा गया है कि भारत के जनसांख्यिकी इतिहास में किस वर्ष को महान विभाजक वर्ष यानी the year of the great divide के नाम से जाना जाता है? तो भारत के जनसांख्यिकी इतिहास में जो है किस वर्ष को महान विभाजक वर्ष के नाम से जाना जाता है? तो 1921 के वर्ष को, ठीक है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। क्वेश्चन पूछा गया है कि एमएसपी में वृद्धि ने किसानों को मोटे अनाज के उत्पादन से किसके उत्पादन के लिए भूमि को तैयार करने के लिए मजबूर किया है? तो दोस्तों एमएसपी में वृद्धि ने किसानों के मोटे अनाजों के उत्पादन से गेहूं और चावल के उत्पादन के लिए भूमि के तैयार करने के लिए मजबूर किया है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। क्वेश्चन पूछा गया है कि निम्नलिखित में से कौन सा एक केंद्रीय स्तर का कर है जिसे वस्तु एवं सेवा कर यानी जीएसटी में शामिल कर दिया गया है? तो कौन सा केंद्रीय स्तर का कर है जो जीएसटी में शामिल किया गया है? तो उत्पाद शुल्क यानी उत्पाद कर है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। अब दोस्तों बात कर लेते हैं कि जीएसटी भारत में कब से लागू किया गया था? तो 1 जुलाई 2017 से लागू किया गया था, ठीक है। अगला प्रश्न पूछा गया कि संयुक्त राष्ट्र के एक सौ तिरानवे सदस्य देश जो है दक्षिण सूडान को संयुक्त राष्ट्र में कब शामिल किया गया है? तो दोस्तों संयुक्त राष्ट्र संयुक्त राष्ट्र के एक सौ तिरानवे सदस्य देश के रूप में दक्षिण सूडान को राष्ट्र संयुक्त राष्ट्र में जो है 2011 में शामिल किया गया है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। क्वेश्चन पूछा गया कि निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा सुमेलित नहीं है? तो दोस्तों कौन सा सुमेलित नहीं है? तो कलिंग पुरस्कार जो किस क्षेत्र में दिया जाता है? तो कलिंग पुरस्कार विज्ञान के लोकप्रियता के क्षेत्र में दिया जाता है, सही है, ठीक है। डेविड कोहेन पुरस्कार जो है साहित्य के क्षेत्र में दिया जाता है, सही है। बोरलॉग पुरस्कार जो है कृषि के क्षेत्र में दिया जाता है, ये भी सही है। पुलित्जर पुरस्कार जो है धर्म के धर्म में प्रगति के लिए दिया जाता है, ये गलत है, ठीक है। दोस्तों पुलित्जर पुरस्कार जो है संयुक्त राज्य अमेरिका के परित्रा पत्रकारिता और साहित्य रचना के क्षेत्र में ये पुरस्कार दिया जाता है, ठीक है। तो इसका सही आंसर डी हो जाएगा, जो सुमेलित नहीं है। अगला प्रश्न पूछा गया कि निम्नलिखित में से कौन सा ज्वारीय बंदरगाह है? तो दोस्तों ज्वारीय बंदरगाह कौन सा है? तो कांडला बंदरगाह जो है ज्वारीय बंदरगाह है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर बी हो जाएगा। अब दोस्तों बात कर लेते हैं कि कांडला बंदरगाह जो है किस राज्य में स्थित है? तो दोस्तों कांडला बंदरगाह जो है गुजरात राज्य में कच्छ की खाड़ी में स्थित है, ठीक है। कांडला बंदरगाह का नाम बदलकर नया नाम क्या कर दिया गया है? तो दीनदयाल बंदरगाह कर दिया गया है, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न देखते हैं।
क्वेश्चन पूछा गया है कि बेकेलाइट का निर्माण निम्नलिखित में से किसके बीच अभिक्रिया द्वारा किया जाता है? तो दोस्तों बेकेलाइट का निर्माण जो है फिनॉल तथा फॉर्मेल्डिहाइड के बीच अभिक्रिया के द्वारा किया जाता है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। क्वेश्चन पूछा गया कि इनमें से कौन आहार संतुलन न होने के कारण होने वाला रोग है? तो दोस्तों हीनता जनित रोग जो है आहार संतुलन न होने के कारण होने वाला रोग है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा गया है कि प्रोपीन में कितने सिग्मा और पाई बंध पाए जाते हैं? तो दोस्तों प्रोपीन में जो है कितना सिग्मा और पाई बॉन्ड पाए जाते हैं? तो प्रोपीन का रासायनिक सूत्र होता है सी थ्री एच सिक्स होता है। इसका स्ट्रक्चर कैसा होता है? तो दोस्तों स्ट्रक्चर इसका होता है एच एक, एक यहाँ पर एच होगा, एक एच वहाँ पर होगा, तीन एच इस पर होगा, ठीक है। अब दोस्तों ध्यान रखिएगा कि सिंगल बॉन्ड रहेगा, सिंगल बॉन्ड तो एक सिग्मा होगा, ठीक है। डबल बॉन्ड में दोस्तों एक सिग्मा और एक पाई बॉन्ड होता है। ट्रिपल बॉन्ड यदि रहेगा तो एक सिग्मा होगा और टू पाई बॉन्ड होगा, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा। अब दोस्तों इसमें कितना सिंगल बॉन्ड है? तो एक दो तीन चार पाँच छः सात और एक इस पर सिग्मा बॉन्ड हो जाएगा, यानी आठ सिग्मा हो जाएगा और पाई बॉन्ड कितना हो जाएगा? एक पाई हो जाएगा, क्योंकि डबल बॉन्ड पर एक सिग्मा और एक पाई होता है, ठीक है। तो आठ सिग्मा और एक पाई बॉन्ड हो जाएगा आंसर, ठीक है। तो इसका सी राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। क्वेश्चन पूछा गया कि इनमें से कौन अंतःस्रावी ग्रंथि नहीं है? तो दोस्तों इनमें से कौन अंतःस्रावी ग्रंथि नहीं है? ब्रूनर ग्रंथि जो है नहीं है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर बी हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा गया कि दीवार के पीछे खड़े एक व्यक्ति की आवाज़ पहचानी जा सकती है। तो दीवार के पीछे खड़े एक व्यक्ति की आवाज़ पहचानी जा सकती है विवर्तन तथा गुणता द्वारा, ठीक है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। क्वेश्चन पूछा गया कि भारत के आर्थिक सर्वेक्षण 2020-21 के अनुसार किस राज्य के वन आच्छादित क्षेत्र में वृद्धि नहीं हुई है? तो भारत के आर्थिक सर्वेक्षण 2020-21 के अनुसार जो है किस राज्य के वन आच्छादित क्षेत्र में वृद्धि नहीं हुई है? तो अरुणाचल प्रदेश राज्य की, ठीक है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा गया कि निम्नलिखित में से कौन सी चट्टान पानी में तैरती है? तो दोस्तों कौन सी चट्टान जो पानी में तैरती है? तो झावा यानी प्यूमिस जो है पानी में तैरती है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर डी हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। क्वेश्चन पूछा गया है कि केंद्रीय बजट 2023-24 में राजकोषीय घाटा जीडीपी का कितना प्रतिशत होने का अनुमान व्यक्त किया गया है? तो केंद्रीय बजट 2023-24 के राजकोषीय घाटा जीडीपी जो है 5.9 प्रतिशत होने की अनुमान व्यक्त किया गया है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा गया है कि तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश और केरल में पाए जाने वाले किस प्रकार की मिट्टी काजू जैसे फसलों के लिए सबसे उपयुक्त है?
तो किस प्रकार की मिट्टी सबसे उपयुक्त है? तो लाल लेटेराइट मिट्टी, ठीक है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। क्वेश्चन पूछा गया है कि दक्षिण अमेरिका का सबसे बड़ा देश कौन सा है? तो दोस्तों दक्षिण अमेरिका का सबसे बड़ा देश ब्राजील है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा गया है कि राष्ट्रीय ऊर्जा संरक्षण दिवस कब मनाया जाता है? तो दोस्तों राष्ट्रीय ऊर्जा संरक्षण दिवस जो है चौदह चौदह दिसंबर को मनाया जाता है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। क्वेश्चन पूछा गया है अंतर्राष्ट्रीय परमाणु ऊर्जा एजेंसी एक कौन सी संगठन है? तो दोस्तों अंतर्राष्ट्रीय परमाणु ऊर्जा एजेंसी एक संयुक्त राष्ट्र के तत्वाधान में एक स्वायत्तशासी अंतर सरकारी संगठन है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा गया है कि वर्ष 2022 में फुटबॉल के पहली एशियाई कप की मेजबानी कौन सा देश ने किया है? तो दोस्तों वर्ष 2022 में फुटबॉल के पहली एशियाई कप की मेजबानी जो है भारत देश ने किया है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। और यह कैमा संस्करण था दोस्तों, तो बीसवां संस्करण था, तो इसको भी ध्यान रखिएगा। अब दोस्तों कौन सा देश विजेता रहा था? तो चीन विजेता रहा था और दक्षिण कोरिया उप विजेता रहा था, ठीक है। अगला प्रश्न देखते हैं। क्वेश्चन पूछा गया कि निम्नलिखित में यूरोपीय संघ का वह कौन सा देश है जिसने एकल मुद्रा यूरो को स्वीकार नहीं किया है? तो यूरोपीय संघ का वह कौन सा देश है? तो स्वीडन है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा गया है कि पोर्टो नोवो पोर्टो नोवो जो निम्नलिखित में से किस देश की राजधानी है? तो दोस्तों पोर्टो नोवो जो है बेनिन की, बेनिन देश की राजधानी है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर डी हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। क्वेश्चन पूछा गया कि निम्नलिखित भौतिक मात्राओं में से कौन सी एक सदिश राशि है? तो सदिश राशि कौन सी है? तो दोस्तों अंग की मापांक जो है सदिश राशि है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। सदिश राशि किसको कहते हैं दोस्तों? तो जिसमें मैग्नीट्यूड होता है और डायरेक्शन नहीं होता है, यानी परिणाम होता है, दिशा नहीं होता है, उसे अदिश राशि कहते हैं। और सदिश राशि जो है मैग्नीट्यूड और डायरेक्शन दोनों होता है, उसे यानी परिणाम और दिशा दोनों होता है, उसे सदिश राशि यानी वेक्टर क्वांटिटी कहते हैं, ठीक है। तो वेग, आवेग और त्वरण में परिणाम और दिशा दोनों होता है, तो ये सब क्या है? सदिश राशि है। और अंग मापांक जो है अदिश राशि हो जाएगा, ठीक है। अगला प्रश्न पूछा गया कि पेरिकार्डियम व हृदय के बीच कौन सा तरल भरा रहता है? तो दोस्तों पेरिकार्डियम व हृदय के बीच जो है पेरिकार्डियल द्रव भरा रहता है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। क्वेश्चन पूछा गया कि निम्नलिखित में से कौन सा रासायनिक समीकरण संतुलन है? तो दोस्तों कौन सा संतुलन है? तो दोस्तों इसका डी राइट आंसर हो जाएगा जो संतुलन है, ठीक है। इधर भी टू एम जी और ऑक्सीजन दो दोगुना है, ठीक है, दो है, तो इधर भी टू एम जी हो जाएगा, यानी टू एम जी यानी मैग्नीशियम दो दो हो गया और ऑक्सीजन भी दो हो गया, तो ये क्या हो गया? समीकरण संतुलन है, ठीक है। अगला प्रश्न देखते हैं।
क्वेश्चन पूछा गया है कि विलयन ए का पीएच मान छः है, विलयन बी का पीएच मान आठ है और विलयन सी का पीएच मान दो है, तो किस विलयन से हाइड्रोजन आयन की सांद्रता सबसे अधिक होगी? तो दोस्तों जिसका पीएच मान कम होगा उसका हाइड्रोजन आयन की सांद्रता सबसे अधिक होगा, ठीक है। तो इसका राइट आंसर सी हो जाएगा, विलयन सी, ठीक है। अगला प्रश्न देखते हैं। क्वेश्चन पूछा गया कि गैल्वेनोमीटर प्रयुक्त होता है, तो गैल्वेन गैल्वेनोमीटर किसमें प्रयुक्त होता है? तो विद्युत धारा की दिशा ज्ञात करने में प्रयुक्त होता है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। क्वेश्चन पूछा गया कि निम्नलिखित में से कौन सी नृत्य उत्तराखंड राज्य से संबंधित है? तो दोस्तों कौन सा नृत्य जो है उत्तराखंड राज्य से संबंधित है? तो चोलिया नृत्य जो है उत्तराखंड राज्य से संबंधित है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। रऊफ जो है दोस्तों जम्मू कश्मीर का लोक नृत्य है और कट्टी आटम जो है केरल का लोक नृत्य है, ठीक है। अगला प्रश्न देखते हैं। क्वेश्चन पूछा गया है कि जनगणना 2011 के अनुसार जनसंख्या वृद्धि दर के आधार पर निम्नलिखित राज्यों या केंद्र शासित प्रदेशों की बढ़ते हुए क्रम में व्यवस्थित कीजिए। तो बढ़ते हुए क्रम में व्यवस्थित करना है, तो दोस्तों इसका राइट आंसर सी हो जाएगा, ठीक है। पहले चार होगा जो सबसे कम होगा, उसके बाद एक यानी गोवा, दो हो जाएगा चंडीगढ़ और सबसे ज़्यादा पुडुचेरी में वृद्धि दर है, ठीक है। अगला प्रश्न देखते हैं। क्वेश्चन पूछा गया कि 28 दिसंबर 2022 की अंतरिम केंद्रीय सतर्कता आयुक्त किसे नियुक्त किया गया है? तो दोस्तों 28 दिसंबर 2022 की अंतरिम केंद्रीय सतर्कता आयुक्त नियुक्त किसे किया गया है? तो प्रवीण कुमार श्रीवास्तव को नियुक्त किया गया है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा गया कि 3 जून 2022 को किसे टाइम्स बिजनेस अवार्ड 2022 से सम्मानित किया गया है? तो 3 जून 2022 को जो है टाइम्स बिजनेस अवार्ड 2022 से दोस्तों किसे सम्मानित किया गया है? तो रश्मि साहू को सम्मानित किया गया है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। क्वेश्चन पूछा गया कि 15 अगस्त 2022 को पीएम मोदी द्वारा घोषित पांच प्रण में से कौन शामिल नहीं है? तो दोस्तों 15 अगस्त 2022 को पीएम मोदी द्वारा घोषित पांच प्रण जो है में से कौन सा शामिल नहीं है? तो आपसी आपसी सहयोगात्मक सोच जो है शामिल नहीं है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर डी हो जाएगा। अब दोस्तों पांच प्रण कौन कौन से शामिल है शामिल है? तो दोस्तों विकसित भारत, गुलामी के हर अंश मुक्ति, नागरिकों में कर्तव्य की भावना, और चौथा हो गया विरासत का गर्व, और पांचवा हो जाएगा एकता एवं एकजुटता का संकल्प, ठीक है। ये पांच प्रण जो है घोषित किया गया है। अगला प्रश्न देखते हैं। क्वेश्चन पूछा गया निम्नलिखित में से कौन सा सबसे पुराना ग्रैंड स्लैम टेनिस टूर्नामेंट है? तो कौन सा सबसे पुराना ग्रैंड स्लैम टेनिस टूर्नामेंट है? तो विंबलडन है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर बी हो जाएगा। अब दोस्तों विंबलडन कब से शुरू किया गया था? तो विंबलडन दोस्तों 1877 से शुरू किया गया था, ठीक है। 1877 से शुरू किया गया था। ऑस्ट्रेलियन ओपन 1905 से शुरू किया गया था, ठीक है। फ्रेंच ओपन का शुरुआत किया गया था उन्नीस अठारह सौ इक्यानवे से शुरू किया गया था, और यूएसए ओपन जो है अठारह सौ इक्यासी से शुरू किया गया था, ठीक है। तो सबसे पुराना विंबलडन है, ठीक है। अगला प्रश्न देखते हैं।
क्वेश्चन पूछा गया है कि किस राज्य के संयुक्त राष्ट्र विश्व शिखर सम्मेलन में सर्वश्रेष्ठ परियोजनाओं परियोजना पुरस्कार 6 जून 2022 को दिया गया है? तो किस राज्य को संयुक्त राष्ट्र विश्व शिखर सम्मेलन में सर्वश्रेष्ठ परियोजना पुरस्कार 6 जून 2022 को दिया गया है? तो किस राज्य को दिया गया है? मेघालय को। इसका राइट आंसर बी हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा गया कि 13 जुलाई 2022 को देश का पहला कार्बन न्यूट्रल हवाई अड्डा के रूप में विकसित किया जा रहा है। तो कौन से हवाई अड्डा को कार्बन न्यूट्रल हवाई अड्डा के रूप में विकसित किया जा रहा है? तो लेह हवाई अड्डा को, ठीक है। तो इसका राइट आंसर बी हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। क्वेश्चन पूछा गया है कि स्वामी रामानुजाचार्य की स्टैचू ऑफ पीस का अनावरण 9 जुलाई 2022 को गृह मंत्री अमित शाह ने कहाँ किया है? तो दोस्तों कहाँ पर किया है? श्रीनगर में किया है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। बीइंग गांधी शीर्षक पुस्तक निम्नलिखित में से किसने लिखी है? तो दोस्तों बीइंग गांधी शीर्षक पुस्तक जो है पोरो आनंद द्वारा लिखी गई है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। दोस्तों क्वेश्चन पूछा गया है खाली स्थान चौथे आवर्त और दूसरे समूह में मौजूद तत्व है। तो कौन सा तत्व जो है चौथे आवर्त और दूसरे समूह में मौजूद है? तो कैल्शियम है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। क्वेश्चन पूछा गया है कि ध्वनि तरंग की आवृत्ति मापने की मानक इकाई को क्या कहते हैं? तो ध्वनि तरंग की आवृत्ति मापने की मानक इकाई हर्ट्ज कहते हैं, ठीक है। तो इसका राइट आंसर बी हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि हाइड्रोजन कार्बन परिवार का हाइड्रोकार्बन परिवार का प्रत्येक सदस्य पिछले सदस्य समूह द्वारा अलग होता है। तो हाइड्रोकार्बन परिवार प्रत्येक सदस्य पिछले सदस्य से मेथिलीन समूह से अलग होता है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, ठीक है। अगला प्रश्न देखते हैं। क्वेश्चन पूछा गया है कि सही विकल्प से रिक्त स्थान को पूर्ति करें। तो दोस्तों क्वेश्चन है कि एक वस्तु को लंबवत ऊपर की ओर फेंका जाता है, उसके ऊपर उठने के दौरान स्थितिज ऊर्जा खाली स्थान और गतिज ऊर्जा खाली स्थान क्या होगा? तो दोस्तों एक वस्तु को लंबवत ऊपर की ओर फेंका जाता है तो उसके ऊपर उठने के दौरान स्थितिज ऊर्जा क्या होगा? बढ़ती है और गतिज ऊर्जा घटती है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। क्वेश्चन पूछा गया है एक प्रतिरोध की लंबाई एल, उसके अनुप्रस्थ भाग का क्षेत्रफल ए और प्रतिरोध आर है, तो एक अन्य प्रतिरोधक जो उसी पदार्थ से बनी है, लंबाई एल बाई टू है, अनुप्रस्थ भाग का क्षेत्रफल टू ए है, तो उसका प्रतिरोध कितना होगा, ठीक है। तो दोस्तों इसका फॉर्मूला होता है R is equal to rho L बटा ए होता है, ठीक है। तो पहला दिया गया लंबाई एल, तो लंबाई एल दिया गया है, एरिया ए दिया गया है और प्रतिरोध आर दिया गया है, ठीक है। अब अन्य प्रतिरोधक की बात करता है तो अन्य प्रतिरोधक जिसका पदार्थ वही पदार्थ से बना है जिसकी लंबाई एल बाई टू है, एरिया टू ए है, ठीक है। तो प्रतिरोध निकालना है, यानी आर वन इक्वल टू हो जाएगा रो, लंबाई कितना दिया गया एल बाई टू, तो एल बाई टू लिखेंगे, एरिया कितना दिया है दोगुना दिया है तो टू ए हो जाएगा, गुना करेंगे तो कितना रो एल बटा फोर ए हो जाएगा। अब दोस्तों रो एल बटा फोर ए यानी वन बटा फोर गुने रो एल बटा ए लिख सकते हैं, ठीक है। अभी दोस्तों क्या हो गया, आर के बराबर हो गया, तो क्या हो जाएगा आर बटा फोर हो जाएगा। आर बटा फोर ऑप्शन बी में दिया, बी राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो दोस्तों आज के वीडियो यहीं तक रहने देते हैं, फिर मिलेंगे अगले वीडियो में। अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करेगा, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा लीजिएगा। जय हिंद।